तो हमारे स्वरूपानंद सरस्वती जी जो कि आज़ादी से लेकर राम मंदिर के संघर्ष तक मुखर रहे स्वरूपानंद सरस्वती, उनको आज हम विनम्र श्रद्धांजलि देते हैं, जिन्होंने सनातन धर्म के लिए, हमारे हिंदू भाइयों के लिए, हिंदू धर्म के लिए एक महत्वपूर्ण, बहुत ही कठोर कदम उठाए और उन्होंने हमारे धर्म को बचाने के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे कदम उठाए हैं। तो आज हम उनके जीवन और उनकी जीवन यात्रा को लेकर के हम उपस्थित हुए हैं, जिनके बारे में हम आपको अच्छी अच्छी जानकारी देंगे। तो अगर हमारा ये यूट्यूब आपको चैनल पसंद आए, वीडियो पसंद आए, तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब जिन्होंने नहीं किया है वो करेंगे और लाइक और अच्छे कमेंट्स भी देंगे। तो हम आपको बता रहे हैं कि किस प्रकार से स्वरूपा, स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती जी, जो शंकराचार्य जी की उपाधि से सम्मानित थे, तो उनके बारे में हम आपको आज हम बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हम ये बताना चाहेंगे कि ज्योतिर्मठ जो बद्रीनाथ और द्वारका शारदा पीठ के शंकराचार्य जी ने जो है वो रविवार 11 सितंबर 2022 को इन्होंने अपना शरीर को त्याग दिया और ये गोलोकवासी हो गए। तो इस जो स्वरूपानंद सरस्वती जी जो थे वो उन्होंने देश की आज़ादी की लड़ाई में कई बार जेल भी गए और राम मंदिर निर्माण की मांग को लेकर काफ़ी मुखर भी रहे। स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती जी का जन्म 1924 में मध्य प्रदेश के सिवनी ज़िले के दिघोर गांव में ब्राह्मण परिवार में हुआ था। नौ साल की उम्र में ही उन्होंने घर बार छोड़ दिया था। प्रसिद्ध तीर्थों और संतों के दर्शन करते हुए वे काशी पहुँचे और वर्ष 1950 में दंडी सन्यासी बन गए। तभी से वे स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती नाम से जाने जाने लगे। उन्हें 1973 में शंकराचार्य जी की उपाधि प्राप्त हुई। तो ये 1973 इनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वर्ष था। फिर काशी ने उनको क्रांतिकारी साधु को एक शंकराचार्य का रूप दिया। शंकराचार्य स्वरूपानंद सरस्वती का बचपन का नाम पोथीराम पोथीराम था। घर से निकलने के बाद विभिन्न तीर्थों से होते हुए वे गाजीपुर के लहुरी का, लहुरी काशी पहुँचे। वहाँ राम मंदिर पाठशाला में अध्ययन किया। एक वर्ष बाद काशी पहुँचे और वहाँ उन्हें स्वामी करपात्री महाराज व स्वामी महेश्वरानंद महाराज महाराज जैसे संतों से धर्म की शिक्षा मिली। 1940 के करीब वे गाजीपुर लौट गए। 1942 में अंग्रेज़ों से भारत छोड़ो आंदोलन के आंदोलन में वो शामिल हुए और कई बार जेल यात्रा भी की। मात्र 19 वर्ष की अवस्था में वह क्रांतिकारी साधु के रूप में पूरे पूर्वांचल में प्रसिद्ध हो गए थे। दो बार पकड़े जाने पर उन्हें वाराणसी जेल में नौ महीने और जबलपुर की जेल में छः महीने की सज़ा काटनी पड़ी थी। देश आज़ाद होने के बाद वह धर्म कार्यों से में संलग्न हो गए। 1950 में ज्योतिष पीठ के तत्कालीन शंकराचार्य स्वामी ब्रह्मानंद सरस्वती से उन्होंने विधिवत दंड संन्यास की दीक्षा ग्रहण की थी। वो अपने जीवन में एक बेबाकी के लिए जाने जाते थे। फर्जी संतों को लेकर भी हमेशा मुखर रहे। उन्होंने कहा था कि भगवा पहन लेने से कोई सनातनी नहीं बन जाता। अप्रैल 2014 में उन्होंने साईं बाबा की पूजा को लेकर भी टिप्पणी की थी और साईं बाबा की पूजा को गलत ठहराया था। कहा था कि साईं भक्तों को भगवान राम की पूजा, गंगा में स्नान व हर हर महादेव का जाप नहीं करना चाहिए। शंकराचार्य जी ने शासन और प्रशासन की अनदेखी पर 2013 में प्रयागराज कुंभ मेले के बहिष्कार का ऐलान तक कर दिया था। बाद में मुख्यमंत्री श्री अखिलेश यादव जी ने प्रयागराज भ्रमण के दौरान ही निवेदन किया था कि कुंभ की शान शंकराचार्य हैं, तब स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती जी मेले आए थे। उनके जीवन में नौ का अंक बहुत ही महत्वपूर्ण रहा था। नौ का अंक उनके जीवन में सदैव से महत्वपूर्ण भूमिका में रहा। मात्र नौ वर्ष की अवस्था में उन्होंने गृह त्याग किया था। उन्नीस वर्ष की अवस्था में क्रांतिकारी साधु के नाम से प्रसिद्ध प्राप्त की थी। निन्यानवे वर्ष की अवस्था पूर्ण करने के बाद उन्होंने शरीर का त्याग किया। बता दें कि वे शैवनाथ, दशनामी, अघोर व शाक्त परंपरा के साधु संतों को भू समाधि दी जाती है। भू समाधि में पद्मासन या सिद्धि आसन की मुद्रा में बैठाकर भूमि में दफनाया जाता है। स्वामी वासुदेवानंद सरस्वती के साथ विवाद भी उनका रहा। वासुदेवानंद कहते थे कि स्वरूपानंद ज्योतिष पीठ के शंकराचार्य नहीं हैं। वही स्वरूपानंद की ओर से कहा जाता था कि वासुदेवानंद को अपने नाम के साथ शंकराचार्य लिखने का अधिकार नहीं है। मामला कोर्ट तक भी गया था। उनके जीवन का सबसे और भी महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट रहा जो सबसे महत्वपूर्ण घटना रही वो राम मंदिर को लेकर रही। राम मंदिर ट्रस्ट को लेकर सरकार पर भी उन्होंने सवाल खड़े किए थे। जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट में कोई भी ऐसा खा शख्स नहीं है जो कि प्राण प्रतिष्ठा कर सके। उन्होंने धन को लेकर भी ट्रस्ट पर सवाल खड़े किए थे।
हमारे देश के बड़े गण्यमान्य लोगों ने उनके निधन पर शोक संवेदना भी व्यक्त की। अमित शाह जी जो कि गृह मंत्री हैं, उन्होंने कहा कि स्वामी स्वरूपानंद जी के निधन का दुखद समाचार प्राप्त हुआ। सनातन संस्कृति और धर्म के प्रचार प्रसार को समर्पित कर उनके कार्य सदैव याद किए जाएँगे। भूपेंद्र जी जो कि यूपी भाजपा के अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा, जगत गुरु शंकराचार्य स्वामी का ब्रह्मलीन होना संत समाज की अपूर्णीय क्षति है। प्रभु श्री राम दिवंगत पुण्यात्मा को अपने परम धाम में स्थान दें। इसी तरीके से सपा अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव जी ने कहा, स्वामी जी के निधन से भारतीय संस्कृति एवं संस्कृत के एक विशिष्ट विद्वान को हमने खो दिया है। स्वामी जी की भारतीय जनजीवन को एक नए मूल्यों से अनुप्राणित करने वाले वालों में से वे एक थे। इसी प्रकार से कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी जी ने कहा, महाराज के महाप्रयाण का समाचार सुनकर मन भारी दुखद हुआ। स्वामी जी ने धर्म, अध्यात्म व परमार्थ के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित किया। हमारे सभी देश के जितने भी गणमान्य लोग हैं, सबने उनके जीवन, उनके ब्रह्मलीन होने पर शोक संवेदना व्यक्त की थी। इस प्रकार से उनका जीवन बहुत ही संघर्षपूर्ण रहा और वह अध्यात्म और सनातन धर्म की रक्षा के लिए उन्होंने हमेशा लड़ाई लड़ी और उनका जीवन बहुत ही अच्छा रहा। इस प्रकार से उनके ब्रह्मलीन होने पर हम सभी उनको भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। जय हिंद, जय भारत।